हेलो बच्चों, तो अपन पढ़ रहे थे chapter 1 integers class 7 maths का मल्टीप्लिकेशन हम पढ़ चुके हैं पिछली क्लास में। अब हम पढ़ेंगे इसकी प्रॉपर्टीज़, मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं। जैसे हमने होल नंबर्स के लिए पढ़ी हुई हैं closure under multiplication, commutative property, associative property, same same property अपने हर तरह के नंबर में आती हैं। हमको तो ये वेरीफाई करना होता है कि इसमें प्रॉपर्टी वो वैलिड है कि नहीं है। जैसे अगर मैंने पहली प्रॉपर्टी आपको बोली क्लोजर अंडर मल्टीप्लिकेशन, इसका मतलब क्या हुआ? जैसे ही क्लोजर वर्ड आ जाए, जैसे ही क्लोजर वर्ड आ जाए, आप समझ लो उसका मतलब ये होता है कि हम वो दो टाइप की चीज़ों को क्लोजर अंडर एडिशन बोलूँ या सब्ट्रैक्शन बोलूँ या मल्टीप्लिकेशन बोलूँ, उसका मतलब होता है कि दो नंबर्स को हम ऐड कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, उसका जो प्रोडक्ट है वो उस टाइप का ही नंबर हो। अगर होल नंबर को कर रहे हैं तो होल नंबर हो, नेचुरल कर रहे हैं नेचुरल हो, इंटीजर कर रहे हैं तो इंटीजर हो। सेम केस इसमें। तो अगर मैं आपको कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए आप, अभी हमने जो फोर इंटू माइनस फाइव लिया, इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आंसर आएगा? माइनस ट्वेंटी। मैंने किया five minus five into minus eight, क्या आंसर आएगा? फोर्टी। दोनों नेगेटिव हैं, पॉजिटिव हो जाएंगे। मैंने सिंपल किया, अब जो पॉजिटिव नंबर्स हैं वो तो नेचुरल नंबर भी कवर कर चुके हैं ऑलरेडी अपन। तो इसमें हमको क्या प्रूफ होता है? इसमें प्रूफ ये होता है कि इन दोनों को जब हम इंटू करते हैं तो जो आपका आंसर आता है माइनस ट्वेंटी। ना minus twenty is it an integer और नॉट? ये इंटीजर है कि नहीं है? बिल्कुल इंटीजर है, क्योंकि इंटीजर क्या होते हैं? माइनस से जो नंबर जीरो वन टू थ्री या minus one minus two minus three ऐसे नंबर जो भी होते हैं सारे integers होते हैं। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो इससे प्रूव हो जाता है कि आप जब दो इंटीजर को मल्टीप्लाई करते हैं, चाहे वो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव हो या दोनों नेगेटिव हो, आपका जो आंसर आएगा वो हमेशा ही हमेशा इंटीजर होगा। ये भी इंटीजर है और ये भी इंटीजर है, तो इसका मतलब ये हम हमारा कंफर्म कंफर्म हो गया कि मल्टीप्लिकेशन में क्लोजर प्रॉपर्टी चलती है। मतलब दो नंबर्स को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर हमेशा एक और इंटीजर ही आता है, राइट। अब अपन बात करेंगे दूसरी प्रॉपर्टी की, जिसका नाम है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी।
ये प्रॉपर्टी क्या बोलती है, जैसे कि आपने एडिशन के लिए पढ़ी थी प्रॉपर्टी, उसमें क्या था, A plus B is equal to B plus A, right. लेकिन A minus B is not equal to B minus A, specially in case of, I mean वो दोनों केस में इक्वल नहीं है, ना ही होल नंबर में ऐसा होता है ना ही इंटीजर में ऐसा होता है। लेकिन इसमें अगर मैं बात करूं और मैं बोलूँ कि ए इंटू बी, या फिर मैं ए इंटू बी की जगह से लिखता हूँ minus three into minus five is equal to क्या हो गया, फिफ्टीन। और मैं बोलूँ कि minus five into minus three क्या हो गया, ये भी फिफ्टीन हो गया। इससे हमको ये पता पड़ता है कि नंबर्स को मैं किसी भी डायरेक्शन में मल्टीप्लाई करूं, मतलब पहले थ्री को फाइव से करूं या फाइव को थ्री से करूं या माइनस फाइव को माइनस थ्री, कुछ मतलब कोई भी सीक्वेंस रखूं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इससे ये हमको प्रूफ हो गया कि a into B is equal to B into A always. ये प्रॉपर्टी इस केस में भी काम आती है। ये प्रॉपर्टी होल नंबर के लिए वैलिड थी, ये प्रॉपर्टी यहाँ भी वैलिड है कि आप इन दोनों को पहले, मतलब पहले minus five into minus three कर लें या three into minus five minus three into minus five कर लें, आपका आंसर वही आने वाला है। तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन कि हमको क्या ईजी पड़ रहा है। तो जब हमको सवाल करेंगे तो हमको समझ में आएगा कि ये प्रॉपर्टी हम यूज़ कैसे करते हैं। अब अपन बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन बाय ज़ीरो। तो मल्टीप्लिकेशन बाय ज़ीरो, आप कोई भी नंबर को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे आपका आंसर हमेशा ज़ीरो ही आएगा। ये फिक्स है। ये होल नंबर के लिए भी ऐसा होता है, नेचुरल नंबर के लिए भी ऐसा होता है और integers के लिए भी ऐसा ही होता है। तो ज़ीरो से मल्टीप्लाई करने पे इंटीजर को भी अगर आप ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर मैंने आपको बोला माइनस फाइव इंटू ज़ीरो, ये आंसर हमेशा ज़ीरो ही आएगा। चाहे मैं माइनस फाइव लूँ या माइनस फाइव हंड्रेड लूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा आंसर हमेशा ज़ीरो ही आएगा। तो ये यहाँ भी वैलिड है, ये नेचुरल नंबर के लिए वैलिड है और integers के लिए भी वैलिड है। फिर अपन पढ़ते हैं एक और चीज़ होती है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि ऐसा कौन सा नंबर है जिससे मैं उस नंबर को मल्टीप्लाई करूं कि मेरा सेम ही आंसर आए, राइट। तो नॉर्मल के लिए क्या होता है, नेचुरल नंबर क्या होता है? नेचुरल नंबर के लिए भी अगर मैं वन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आंसर मेरा सेम ही आता है। सेम टू सेम केस होता है इंटीजर में। अगर मैं माइनस फाइव को वन से इंटू करूँगा तो मेरा आंसर माइनस फाइव ही आएगा। मैं माइनस ट्वेंटी फाइव को भी वन से मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा आंसर माइनस ट्वेंटी फाइव ही आएगा। मतलब उस नंबर को आप वन से मल्टीप्लाई, किसी भी नंबर को आप वन से मल्टीप्लाई करो, नंबर इंटीजर भी होगा तो भी उसका आंसर वही नंबर होगा। इसको अपन बोलते हैं। तो ये तो दो प्रॉपर्टी जो है बाई ज़ीरो और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, ये सेम टू सेम वही प्रॉपर्टी है जो अपने हमने नंबर्स में पढ़ी हुई है। अब हम एक और प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं, उसका नाम है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी इसमें क्या होता है, अब देखते हैं क्या होता है इसमें। जैसे मान के चलिए मैंने तीन नंबर लिए, एक नंबर मेरा थ्री है, एक नंबर मेरा माइनस फोर है, एक नंबर मेरा माइनस फाइव है। तीन नंबर लिए मैंने ए बी सी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, पहले मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करूँगा, फिर मैं इसका जो भी आंसर होगा उसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा। तो अपन देखते हैं थ्री इंटू माइनस फोर, ये क्या हो गया, minus twelve into minus five, तो ये क्या हो गया, माइनस माइनस पॉजिटिव हो गया, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो इसका आंसर क्या आया, सिक्सटी। अब मैं अगर उल्ट ऐसे भी कर लूँ, मैं इन दोनों को इंटू कर लूँ और फिर उसको बाद में ऐसे इंटू करूँ, तो थ्री मैंने ऐसा कैसा छोड़ दिया, मैंने लिखा minus four into minus five which is equal to three into minus four और माइनस फाइव। ये क्या है, दोनों नेगेटिव नंबर है, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, तो दोनों नेगेटिव है तो उसका आंसर क्या होगा, पॉजिटिव। वो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो इसका आंसर क्या आया, सिक्सटी। पहले वाले केस में भी आंसर सिक्सटी आया और दूसरे वाले केस में भी आंसर और दूसरे वाले केस में आंसर सिक्सटी आया। तो इससे ये प्रूफ हो गया कि आप नंबर को किसी भी सीक्वेंस में इंटू करें, मल्टीप्लाई करें, आपका आंसर में फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात हम पहले भी दो नंबर के लिए देख चुके हैं, ए और बी, अगर दो नंबर की बात हो रही थी हम पहले देख चुके हैं उस कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में। एसोसिएटिव में क्या होता है कि तीन नंबर की बात मैं करूं तो भी वही चीज़ वैलिड रहती है कि इनको आप पहले इंटू कर लो या इनको पहले इंटू कर लो, फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि ये वाली प्रॉपर्टी में बहुत बड़ा फ़ायदा क्या होता है हमको, इसका फ़ायदा ये होता है कि जैसे मान के चलिए कि आपको थ्री इंटू फोर से ज़्यादा ईजी फोर इंटू फाइव लग रहा है, या मान लो यार टेन होता तो टेन आपको ज़्यादा ईजी लगता, तो आप पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते, फिर उसके बाद इसको मल्टीप्लाई करते, तो आ, वहाँ पे आपको फ़र्क, जैसे मान लो ट्वेंटी फाइव होता है या फोर होता है या फाइव होता, तो आप क्या करते हैं ट्वेंटी फाइव इंटू फोर पहले करते हैं, क्योंकि पता है ट्वेंटी फाइव इंटू फोर हंड्रेड होता है, तो हंड्रेड से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करना, और किसी भी राउंड फिगर से टेन, हंड्रेड, टू हंड्रेड, किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करना हमेशा ईजी रहता है, राइट। इसी वजह से ये प्रॉपर्टी हम पढ़ते हैं। इस प्रॉपर्टी को पढ़ने का बहुत बड़ा रीज़न ये है, हम कुछ और सवाल करेंगे तो हमको ढंग से समझ में आ जाएगी।
अब लास्ट प्रॉपर्टी है मल्टीप्लिकेशन की, इसका नाम है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। क्या नाम है इसका? Distributive property. ये क्या बोलती है? तो ये बोलती है कि अगर मान लीजिए मेरा वो तीन नंबर है, एक थ्री है, एक माइनस फोर है और एक माइनस फाइव है। मैं एक बार कर रहा हूँ ए ए मैंने बाहर लिया और इंटू किया बी प्लस सी। इसमें खास बात ध्यान रखने की है कि इसमें बीच में एडिशन भी है। उस इससे पहले जो हमने पढ़ी थी सारी प्रॉपर्टीज़ वो प्योर मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज़ थी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में आपका एक एडिशन या सब्ट्रैक्शन भी आता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर मैं a into B plus C कर रहा हूँ तो ये a into B plus A into C हो जाता है। जैसे हम चेक कर लेते हैं इस चीज़ को। जैसे मान लो इसी केस में मैंने माना कि ये, ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। देखते हैं। तो अगर सवाल में कोई बोला जाता है कि थ्री कर, थ्री को इंटू करना है minus four plus minus five से, तो कैसे करेंगे इंटू अपन? ये वाला सवाल है। Three into minus four plus minus five. तो मैं नॉर्मली करूँगा, कैसे करूँगा? Three into minus four plus into minus is minus five, और ये हो गया। और ये क्या हो गया फिर? Three into minus nine which is equal to minus के ट्वेंटी सेवन, क्योंकि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। अब हम इसको इस तरह से करते हैं, इसी चीज़ को यहाँ से करते हैं। तो अब let us do कि पहले हम ए इंटू बी करें, फिर ए इंटू सी करें, देखते हैं क्या होता है इसमें। तो अगर मैंने किया पहले थ्री इंटू माइनस का फोर, ये किया, और फिर मैंने प्लस किया थ्री इंटू माइनस का फाइव, देखते हैं क्या आंसर आता है। तो थ्री इंटू फोर क्या होता है? ट्वेल्व, क्योंकि एक नेगेटिव भी है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हो गया? Minus twelve plus three into five क्या हो गया? फिफ्टीन, लेकिन नेगेटिव भी क्या हो गया? माइनस। अब प्लस इंटू माइनस क्या होता है? Minus twelve minus twelve minus fifteen which is equal to minus twenty six. ये नंबर और ये नंबर एग्जैक्टली सेम है। इससे हम क्या प्रूफ कर पाते हैं? हम ये प्रूफ कर पाते हैं कि अगर हमको कोई सवाल ऐसे दिया गया हो तो या तो हम उसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, अगर कोई सवाल ऐसे दिया गया हो तो हम इसको ऐसे भी, एक्चुअली जो उसका प्रैक्टिकल यूज केस है वो ये वाला ज़्यादा है कि आपको ये फॉर्मेट में दिया जाएगा और आपको उसको इसमें करना पड़ेगा, कॉमन लेना पड़ेगा बाहर, कॉमन लेके ईजी पड़ती है। जैसे आपको ये सवाल अगर मैं देता, मैंने आपको ये सवाल दिया होता तो आप इसको बजाय ऐसे करने के आप थ्री को बाहर ले लेते कॉमन, ऐसे जैसे यहाँ पे लिया मैंने कॉमन, राइट, थ्री को बाहर ले लेते, minus four plus minus five यहाँ कर देते तो बहुत जल्दी सॉल्व, जैसे यहाँ पे सॉल्व ईजिली हुआ, यहाँ पे थोड़ा टाइम लगा सॉल्व करने में, एक दो स्टेप एक्स्ट्रा लगे। तो ये फ़ायदा होता है इस प्रॉपर्टी का, जब हमको सवाल इस फॉर्मेट में दिया जाता है और हमको उसको कन्वर्ट इस फॉर्मेट में करना पड़ता है अपने ईजी तरह से सॉल्व करने के लिए।
ये अपनी हो गई डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो इसके साथ अपनी सारी प्रॉपर्टीज ख़त्म हो चुकी हैं मल्टीप्लिकेशन की। अब हम कुछ सवाल देखेंगे आ, अपने अगले वीडियो में, ठीक है। Thank you.